मैं कहूँगा सबसे बड़े डिप्लोमेट एक श्री कृष्ण थे, एक हनुमान जी थे।
વિદેશ મંત્રી s jaishankarએ પોતાના ભાષણ દરમિયાન મહાભારત અને રામાયણનો ઉલ્લેખ કર્યો છે. તેમને ભગવાન હનુમાન અને કૃષ્ણની અનોખી વાતો કરી છે અને તેમનું એ ભાષણ ખૂબ વાયરલ થઈ રહ્યું છે. સાથે સાથે તે ભાષણ દરમિયાન તેમને રાહુલ ગાંધીનું નામ લીધા વગર તેમના પર નિશાનો પણ સાધ્યો છે. તો તે ભાષણ પણ ખૂબ રસપ્રદ છે, તો તેના પર નજર કરીએ.
कि ये जमीन जो है 1962 में चाइना ने कब्जा किया था, वो अभी कभी आपको बताते नहीं, वो ऐसे आपको इंप्रेशन देंगे जैसे ये कल परसों हुआ है। जो श्री कृष्ण की बात की, महाभारत की बात की, देखिए, अ, मेरा जो उस पे जो लेख है, मैंने लेख इसीलिए लिखा क्योंकि मैं 40 साल से, अगर मैं अपने यहाँ भी अपने, अपने कलीग्स, अपने जो साथियों से बात करूं, अगर मैं उनसे पूछूंगा कि अच्छा आप मुझे बताइए दुनिया का सबसे बड़ा डिप्लोमेट कौन था, मैं आपको लिख के दे सकता हूं कि वो आपको ऐसा कोई जवाब देंगे कि वो वेस्टर्न ही होगा, वो कहेंगे मेटरनिख सबसे बड़ा दुनिया। अगर मैं उनको कहूं कि आप मुझे बताइए कोई डिप्लोमेसी पे, अ, सबसे अच्छी किताब क्या है, तो कहेंगे वो मैकियावेली है, वो हैरोल्ड निकलसन है, वो अर्नेस्ट सार्तो है। तो मेरा लिखने का, अ, कारण ये था, मैं अपने ही लोगों को समझाना चाहता हूं कि भाई घर में देखो, अगर आप, आप मेरे से पूछेंगे कि इतनी पढ़ाई के बाद आपको क्या लगता है कि दुनिया के सबसे बड़े डिप्लोमेट कौन थे, मैं कहूंगा सबसे बड़े डिप्लोमेट एक श्री कृष्ण थे, एक हनुमान जी थे। नहीं, और ये बहुत बहुत सीरियस उत्तर दे रहा हूं मैं आपको कि अगर आप उनको कूटनीति के परिप्रेक्ष्य से देखें कि किस सिचुएशन में थे, उनको मिशन क्या दिया गया था, किस तरीके से उन्होंने हैंडल किया था, और, अ, हनुमान जी ने तो माने उसके साथ इतना इंटेलिजेंस भी और मिशन के आगे भी बढ़ गए थे। उन्होंने सीता को फिजिक वो कांटेक्ट भी किया था, पूरी लंका की खबर ली, लंका को जला भी दिया उसके बाद, माने कैसे डिप्लोमेट निकले, माने ऑल पर्पस मल्टीपर्पस डिप्लोमेट। तो अ, अगर आज, हाँ, मैं आपको कहूंगा कि दुनिया के 10 स्ट्रेटेजिक कॉन्सेप्ट जो आज की चर्चा में, आज के डिस्कोर्स में 10 बड़े स्ट्रेटेजिक कॉन्सेप्ट जो इंटरनेशनल रिलेशन, मैं हर कॉन्सेप्ट का आपको एक महाभारत में इक्विवेलेंट दे सकता हूं कि अगर आप कहें अरे आज मल्टीपोलर वर्ल्ड है, उस समय भी अगर कुरुक्षेत्र के मैदान में क्या हो रहा था, वो मल्टीपोलर भारत था जिसमें अलग-अलग राज्य थे, सबको कहा गया कि आप उनके साथ हैं, मेरे साथ हैं, एक दो नॉन अलाइन निकले बीच में, हाँ? जैसे बलराम थे या रुकमा थे, हाँ? या अब हम कहते हैं कि ये ग्लोबलाइज दुनिया है, इंटरडिपेंडेंस है, हम सब पे ये बाधाएं हैं, कंस्ट्रेंट। अर्जुन की दुविधा क्या थी? कंस्ट्रेंट ही थी कि वो इंटरडिपेंडेंट थे, इमोशनली इंटरडिपेंडेंट थे कि मैं अपने रिश्तेदारों के खिलाफ मैं कैसे लड़ाई करूं, पर वो भी इंटर, वो फिजिकल मटेरियल इंटरडिपेंडेंस नहीं था, पर इमोशनल इंटरडिपेंडेंस था। या हम कभी-कभी हम कहते हैं अरे पाकिस्तान ने ये किया वो किया, चलो हम स्ट्रेटेजिक पेशेंस दिखाते हैं। स्ट्रेटेजिक पेशेंस का सबसे अच्छा उदाहरण जो है वो कृष्ण भगवान जिन्हों जिस तरीके से उन्होंने शिशुपाल को हैंडल किया कि सौ बार उन्होंने क्षमा किया, सौ बार, उसके बाद आपको पता है उन्होंने किया क्या। या आजकल ये ये टर्म आया है रूल्स बेस्ड ऑर्डर, हाँ, कि एक मर्यादा होती है देशों के बीच में, जो राजनीतिक राजनीति में कि आपस में कुछ ऐसे कानून होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं। महाभारत की कहानी क्या है कि जो रूल्स का उल्लंघन करते हैं, जैसे कर्ण या दुर्योधन, वो अपने आखिरी समय में खुद उनको अचानक रूल्स याद आ जाती कि वो कहते हैं भाई ये नहीं करो क्योंकि ये रूल के मुताबिक, और पूरी जिंदगी जो है उन्होंने रूल्स, उसी रूल्स का उन्होंने पालन नहीं किया था। तो ऐसे बहुत सारी चीज है। आज हम कभी-कभी आपस में हमारी डिबेट होती है कि हमारे खिलाफ हमसे बड़ा देश है। अब ये याद रखिएगा कि पांडव जो है, पांडव कौरव की प्रपोर्शन जो थी वो सेवन टू इलेवन थी, कि वो छोटी फौज थी उनके पास, छोटी फौज थी पर बड़ी सोच थी, अनुशासन ज्यादा था, क्रिएटिविटी ज्यादा था, इंटेलिजेंस ज्यादा था और श्री कृष्ण उनके साथ। तो और हम कभी-कभी रेपुटेशनल कॉस्ट की बात करते हैं कि रेपुटेशन जो है कूटनीति में, राजनीति में भी, जिस पे आप भरोसा, अब भरोसा की मैं क्या कीमत बताऊं आपको, जिस पे भरोसा करते हैं उसकी जो वैल्यू जो है, पार्टी हो, आदमी हो, देश हो, रेपुटेशन की बहुत कीमत होती है।
और पांडवों की रेपुटेशन जो है कौरव से इतनी अच्छी थी, रेपुटेशन का बहुत फर्क पड़ा। और कभी-कभी ये भी है कि जो बड़े गोल, जो लार्जर गुड के लिए कभी लोगों को माने टैक्टिकल एडजस्टमेंट करना पड़ता है। और ये भी इसके बहुत उदाहरण, जो युधिष्ठिर ने अश्वत्थामा के बारे में कहा, या जब अर्जुन ने शिखंडी को आगे किया। अब टेक्निकली आप कहेंगे कि ये गलत चीज किया, पर उन्होंने किया एक कारण के लिए किया, उनका एक लक्ष्य था। आप कहेंगे कि अब अगर आप लार्जर गुड के परिप्रेक्ष्य से देखें तो उन्होंने जो किया वो ठीक किया, आप टेक्निकली देखें तो अलग बात थी। तो ऐसी बहुत सारी चीज हैं, जैसे अब स्ट्रेटेजिक डिसेप्शन, जो जब कृष्ण भगवान ने सूर्यास्त को, सूर्यास्त का एक किस्म से इल्यूजन क्रिएट किया तो जयद्रथ को लगा कि वो बच गए। तो मैं आपको ये उदाहरण इसीलिए दे रहा हूं कि कोई भी सिचुएशन हो, कोई भी एनालिसिस हो, हमें, हम जो हैं इतनी माने आसानी से ये शब्द लेते हैं, Trojan horse, Achilles heel, Gordian knot. अब ये कहाँ से आते हैं ये शब्द? किसी और के कथा से आते हैं। अब मुझे उससे कोई दुश्मनी नहीं है, मैं भी वही कथा पढ़ता हूँ, मुझे भी उसमें रुचि है, पर मैं हमारे देशवासियों को समझाना चाहता हूँ कि भाई आप अपने बारे में भी पढ़िए, इसका भी महत्व समझिए। हम आपस की बातें में कम से कम इसका तो प्रयोग करें कि अगर हमें स्ट्रेटेजिक कल्चर सचमुच अगर इंडियन स्ट्रेटेजिक कल्चर बनाना है, इंडियन स्ट्रेटेजिक कल्चर दूसरों के अनुभवों और दूसरे के कथाओं से नहीं बनेगी। इंडियन स्ट्रेटेजिक कल्चर इंडिया के एपिक से बनेगी। कि ये जमीन जो है उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने कब्जा किया था, वो अभी कभी आपको बताते नहीं, वो ऐसे आपको इंप्रेशन देंगे जैसे ये कल परसों हुआ है। कभी-कभी क्या लोग कहते हैं कि अरे आपको, आपकी सोच में कमी है। मेरे सोच में कभी कमी हो सकती, पर अगर मेरे सोच में कमी है तो मुझे पता कि कहाँ जाना है। मैं अपने मिलिट्री लीडरशिप, फौज या इंटेलिजेंस से बात करूँ। मैं चीनी एम्बेसडर को बुला के मैं अपनी खबर के लिए मैं नहीं पूछूं। तो मैं, मैं मानता हूं कि आप कहते हैं इसका कमी है आत्मविश्वास की कमी, हो सकता है, हो सकता है कमी कुछ और भी हो।